Hello, standard first subject English grammar, lesson number thirty, in. Lesson का नाम क्या है हमारा? इन, I N. पता है क्या होता है इन? इन यानी कि अंदर, इन यानी कि अंदर। जैसे कि आपकी जो बुक्स, नोटबुक्स, वो सब कहाँ होते हैं? बैग के अंदर, यानी कि इन the bag. फिर आपकी पेंसिल, इरेजर, वो सब कहाँ होते हैं? कंपास के अंदर, यानी कि इन the compass, वो वाला इन यानी कि अंदर। और एक एग्जाम्पल दूं तो ये क्या बनाया है मैंने? ग्लास। अब ग्लास के अंदर क्या है? ग्लास के अंदर ये होता है अंदर। ग्लास के अंदर क्या है? पानी। तो हम क्या बोलेंगे पता है? The water is in a glass. Water कहाँ है? ग्लास के अंदर। समझ में आ रहा है? अब देखें हम हमारी बुक में क्या लिखा हुआ है इनके बारे में। तो लिखा है in write the sentences against the right pictures. तो अब इधर कुछ सेंटेंस दिए हैं, ये सेंटेंस हमको सिलेक्ट करके जो सेंटेंस जिस पिक्चर के सामने लिखना है वो हमको कंप्लीट करना है। जो सेंटेंस, कौन सा सेंटेंस किस पिक्चर के सामने आएगा वो हमको इधर से देखकर लिखना है। तो पहले मैं ये सेंटेंस पढ़ लूँ। इधर लिखा है the parrot is in a cage, the rat is in a trap, the eggs are in a nest, the ice cream is in a cone, the fruits are in a basket, the milk is in a bottle. इतना है इसमें, है ना? ये जो है वो सेंटेंस है। अब ये जो मैंने सेंटेंस पढ़े वो कहाँ है? वो यही वाले, the parrot is in a cage. फिर क्या लिखा है? The rat is in a trap.
The eggs are in a nest. The ice cream is in a cone. The fruits are in a basket. The milk is in a bottle. अब आपने देखा सब में पहला लेटर कैसा है? कैपिटल दिखाई दे रहा है। हम्म और लास्ट में क्या है? फुल स्टॉप दिखाई दिया। तो हम भी वैसे ही करेंगे, पहला लेटर कैपिटल करेंगे, लास्ट में फुल स्टॉप करेंगे। तो हम स्टार्ट करें एक्सरसाइज हमारी। तो वो क्या है? यही वाली है। अब देखो इस फर्स्ट पिक्चर में आपको क्या दिखाई दे रहा है? ये क्या है? कॉर्न शेप, और उसके अंदर क्या है? अंदर तक ऐसे आइसक्रीम। तो हम क्या लिखेंगे पिक्चर देखकर? The ice cream is in a cone. तो अब इधर देखो ये रहा the ice cream is in a cone, तो ये हम लिखेंगे इधर the ice cream is in a cone. पहला लेटर करेंगे कैपिटल, पीछे फुल स्टॉप। फिर सेकंड में क्या है? ये आपको क्या दिखाई दे रहे हैं? वाइट वाइट एग्स। अब वो एग्स कहाँ पर है? ये जो बर्ड्स ने नेस्ट बनाया है ना, बर्ड ने, उसके अंदर है, है ना। तो ये एग्स एंड नेस्ट। अब वो एग्स एंड नेस्ट इसमें से कहाँ आ रहा है? ये रहा, the eggs are in a nest. तो हम इधर लिखेंगे ये वाला सेंटेंस सेकंड में क्या लिखेंगे? The eggs are in a nest, यानी कि एग्स जो है अंडे, वो नेस्ट यानी कि घोंसले के अंदर है। दिखाई दे रहा है ना? कहाँ है एग? नेस्ट के अंदर। आइसक्रीम कहाँ है? कोन के अंदर, है ना। आइसक्रीम कहाँ है? एक कोन के अंदर। एग्स कहाँ है? एक नेस्ट जो है उसके अंदर है। फिर थर्ड में क्या दिखाई दे रहा है? अब किसका पिक्चर है ये? बर्ड। कौन सा बर्ड है? पैरोट। पैरोट कहाँ है? केज के अंदर, है ना। और केज कितने हैं? एक ही है, इसलिए अ केज, एक केज के अंदर है ना। तो हम लिखेंगे the parrot is in a cage. वो कहाँ है? ये वाला, तो ये रहा the parrot is in a cage. ये वाला हम कहाँ लिखेंगे? इधर लिखेंगे।
The parrot is in a cage. पहला लेटर कैसा करेंगे? कैपिटल, लास्ट में फुल स्टॉप। तो ये थी हमारी आज की एक्सरसाइज। इसके बाद जो तीन है वो हम करेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप ये वन, टू एंड थ्री अपनी ग्रामर की बुक में अच्छी हैंडराइटिंग से लिखेंगे। याद से पहला लेटर कैपिटल करेंगे और लास्ट में फुल स्टॉप भी करेंगे। Okay, thank you students.